नमस्कार, मेरा नाम है संतन और आप देख रहे हैं मेरा ब्लॉगिंग चैनल। हम आ चुके हैं अपना कॉलेज का कैंपस में, जो कि आप देख सकते हैं कॉलेज का नाम ऊपर में दिख रहा होगा, राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय वैशाली। क्योंकि अभी ये कॉलेज हम लोग का चल रहा था गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक वैशाली में, और अब यहाँ पर नया कैंपस में शिफ्ट हुआ है। और ये कॉलेज का कुछ नज़ारा आपको इधर बाहर का नज़ारा दिखाइए थोड़ा, और चलिए कॉलेज में एंट्री करते हैं और एंट्री करने के बाद दिखाते हैं आप सभी को कॉलेज का नज़ारा कैसा, अंदर में कैसा माहौल है। तो यहाँ पर देखिए कॉलेज का सुरक्षा के लिए गार्ड साहब हैं, और थोड़ा गेट खोलिएगा। और यहाँ पे आइए, सबसे पहले आपका नाम जानना चाहेंगे।
मधुसूदन कुमार।
आप यहाँ पर कब से गार्डिंग कर रहे हैं?
तीन महीना।
मतलब कि जब से कॉलेज पूरा बनकर तैयार हुआ है या फिर बन रहा था स्टार्टिंग से तब से ही?
जी।
बन रहा था तब से?
बन रहे थे, मेरे भाई साहब थे।
हाँ, अच्छा अच्छा, आप थे, बन बन
जी।
बन रहा
रहा था उस टाइम, बन रहा था उस टाइम का क्या मतलब कि यहाँ का सीन रहा है?
अरे बन रहे।
बहुत अच्छा सीन है।
बहुत अच्छा।
हाँ, बहुत।
और आप लोग का यहाँ स्टार्टिंग से है और इनका कॉलेज जब सारा कुछ हो चुका है तब से आप।
हाँ, स्टार्टिंग।
जी सर जी, हम सब वहाँ हैं।
तो आप लोग को नहीं लगता है कि यहाँ पे उस टाइम लग रहा होगा कि एकदम सुना सुना सा लग रहा,
जी, सुना सुना लग रहा
बोर बोर हो जाते थे।
बोरिंग जैसा लग रहा होगा ना?
हाँ, बोरिंग हो जाते,
थोड़ा ही मन नहीं लगता था।
क्योंकि यहाँ पे कुछ हाँ बैठे बैठे अब स्टूडेंट आने लगे हैं तो थोड़ा अच्छा लग रहा होगा आप
अकेले बैठे बैठे बोर हो जाए। हाँ,
जी जी,
लोग
मन लगा रहता, अच्छा रहता है।
बहुत अच्छा मन लगा।
को। और यहाँ का आसपास का आप लोग का माहौल कैसा दिखता है?
बहुत अच्छा है, कोई
बहुत बढ़िया है।
क्योंकि किसी प्रकार का कोई
तरह दिक्कत नहीं है सर,
ना।
दिक्कत।
कोई दिन नहीं दिक्कत।
और यहाँ पर जो आप लोग का सिर्फ प्रशासनिक भवन का गार्डिंग के लिए रखा गया है, फिर उधर भी जो हॉस्टल का भी
सब में पूरा
हाँ, हॉस्टल का भी, हाँ,
हॉस्टल का
कैंपस में।
हॉस्टल की चीज़ है।
हाँ हाँ
हॉस्टल के लिए boys hostel के लिए,
बॉयज हॉस्टल, girls girls
हाँ
girls hostel में गर्ल्स में तो गर्ल्स रहेंगी लेडीज़, और एकेडमी के लिए तो जेंट्स लेडीज़ दोनों रहेंगे।
हाँ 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 बिल्कुल।
वैसे
यहाँ पे तीन गेट है, आगे भी गेट है, तो वहाँ पे भी कोई गार्ड होंगे?
engineering college है। जी जी, हाँ हाँ, सब गेट पर मिलेंगे सर
सब।
सब गेट पे मिलेंगे।
जी।
तो चलिए अंदर चलते हैं और दिखाते हैं आप सभी को कैसा माहौल है और क्या क्या अंदर व्यवस्था है। अभी नया कॉलेज है तो अभी तो व्यवस्था हम उतना एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये मेरा पहला दिन है यहाँ पे इस कॉलेज में। हम भी इसी कॉलेज के स्टूडेंट हैं और मैं हम फाइनल ईयर स्टूडेंट हैं। तो ये देख सकते हैं आप कॉलेज का यहाँ पर प्रशासनिक भवन है, इसमें क्लास चलेगा। अभी तो नहीं चल रहा है क्योंकि अभी स्टार्ट ही हुआ है, तो क्लास चलेगा। और आपको यहाँ पर देख सकते हैं ये झंडा तोलन का के लिए बनाया गया है और साइड में अभी फूल भी सारा कुछ लगा हुआ है ऑलरेडी। हम लोग का तो आज पहला दिन है तो सारा कुछ देखने में तो अच्छा लग रहा है, क्योंकि फर्स्ट दिन क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और देखिए सामने में आपको पानी के लिए व्यवस्था दिख रहा है, आपको आर ओ वाटर दिख रहा होगा। चलिए देख सकते हैं ड्रिंकिंग वाटर लगा हुआ है, एक एक्वा गार्ड का ड्रिंकिंग वाटर यहाँ पर लगा हुआ है। और देख सकते हैं यहाँ पर इधर आपको दिखेगा, इधर भी रूम दिख रहा। और ये देखिए टॉयलेट है, देख सकते हैं। और ये एक छोटा सा रूम बनाया गया है, देख सकते हैं। ये पता नहीं इसमें क्या होगा, देख सकते हैं।
ये देखिए ये आपको कैफ़े एरिया है। कैफ़े एरिया में यहाँ पर देख सकते हैं अंदर क्या क्या है व्यवस्था है। यहाँ पर पानी का व्यवस्था है, फैन ये सब चल रहा है और ये फ्रेंड्स लोग पानी भर रहे हैं। और देखिए अंदर में यहाँ पर किचन है। कैफ़े एरिया में ये सब खाना खाने के लिए यहाँ पे टेबल लगाया गया है और चेयर, लेकिन अभी यहाँ पर कैंटीन चालू नहीं हुआ है क्योंकि अभी तो हॉस्टल में एडमिशन ही चल रहा है। तो देखिए यहाँ पर देख सकते हैं ये स्टोर रूम है। स्टोर रूम में अंदर घुस कर देखते हैं कुछ है क्या, बट यहाँ पर देखिए स्टोर रूम में कुछ भी नहीं है अभी। चलिए, और यहाँ पर देखिए किचन भी है बगल में, देख सकते हैं किचन है यहाँ पे और किचन में ताला लॉक है। और यहाँ पर देखिए ड्रिंकिंग वाटर के लिए यहाँ पे लगाया गया है। और चलिए बाहर चलते हैं और दिखाते हैं। चलिए ऊपर चलते हैं और ऊपर चल के और भी दिखाते हैं क्लासरूम। डस्ट काफ़ी ज़्यादा भर गया है क्योंकि बहुत दिन से साफ़ भी नहीं हुआ है, तो देख सकते हैं आपको धूल ही धूल दिखेगा। और ऊपर आने के बाद आपको क्लासरूम भी दिखाने का कोशिश करेंगे कि क्लासरूम में कुछ व्यवस्था हुआ है या नहीं, वो देखते हैं। देखिए यहाँ पर बॉयज़ कॉमन रूम है। उसके बाद यहाँ पर देखिए बॉयज़ कॉमन रूम में अंदर जाकर देखते हैं क्या है। तो देख सकते हैं बॉयज़ कॉमन रूम है, ये है, देख सकते हैं। कॉमन रूम में तीन गेट है। देखिए यहाँ पर एक है, दो है और एक और है। देख सकते हैं यहाँ पे बॉयज़ कॉमन रूम का ये गेट है। चलिए इससे बाहर निकलते हैं और देखते हैं। देखिए इधर इधर गर्ल्स कॉमन रूम भी है। गर्ल्स कॉमन रूम को भी दिखा देते हैं, देख देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे गर्ल्स कॉमन रूम है, ये देख सकते हैं। डस्ट ही डस्ट दिखेगा आप सभी को। और यहाँ पर चलिए चलिए सेकंड फ्लोर पे आ चुके हैं। सेकंड फ्लोर पे भी लैब ही लैब आपको दिखेगा। यहाँ पर देख सकते हैं लैब नंबर नाइनटीन है। उसके बाद आगे भी है नाइनटी, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन ऐसे करके आगे भी लैब है। और उसके बाद एक क्लासरूम का व्यूज आप सभी को दिखाते हैं। देखिए अभी यहाँ पे कार्टून पड़ा हुआ है क्योंकि अभी सारा कुछ सेटअप हो रहा है। सेटअप होने के दौरान आप सभी को दिखा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए कुछ फ्रेंड्स यहाँ पर बैठे हुए हैं और उधर एक ब्लॉगिंग शूट कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे आपको बेंच जो दिख रहा, बेंच जो दिखेगा कुछ इस प्रकार से है। बेंच, एक बेंच पर शायद इस पर कितना बेंच, कितना लोग बैठेगा जी इस बेंच पे? दो बैठ, हाँ
हमको लगता है दो बैठेगा, कपल होगा तो दो बैठेगा, ऐसे नहीं हो दो फ्रेंड आएगा तो भाई पूरे बैक बेंचर्स एक पे भर जाएंगे।
हाँ। ओ तो देखिए कुछ क्लासरूम का नज़ारा है। देखिए फैन भी ऑन है। और इधर जो आपको कार्टून ये सब दिख रहा है, ये जो टेबल लगा है उसका कार्टून है। और चलिए और भी नज़ारा आप सभी को दिखाते हैं कि नया कॉलेज में किस तरह से शिफ्ट होता है सारा कुछ। यहाँ पर देखिए ये जो इसमें कुछ सामान रखा हुआ है, शायद हमें लग रहा है टेबल ही होगा। और देखिए यहाँ पर क्लासरूम नंबर सिक्स, इसमें देखिए ये भी क्लासरूम दिखाते हैं, इसमें कोई नहीं है। और देखिए ये क्लासरूम है और क्लासरूम में ऊपर से आपको ट्यूबलाइट दिखेगा, जो कि क्लासरूम में नौ ट्यूबलाइट है और छः फैन है एक रूम में, नौ ट्यूबलाइट और छः फैन यहाँ पर दिख रहा और चारों तरफ से बल्ब यहाँ पर लगा हुआ है, देख सकते हैं बल्ब लगा हुआ है। हमने लैब दिखाया आप सभी को। लैब के बाद यहाँ पर आ जाता है बॉयज़ टॉयलेट। बॉयज़ टॉयलेट के अंदर आकर दिखते हैं, देखते हैं कि टॉयलेट का डिजाइनिंग किस तरह से किया गया है। यहाँ पर देखिए आपको बॉयज़ टॉयलेट का ये नज़ारा है जो कि देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा साउंड यहाँ पर गूंज रहा है। ये देखिए यहाँ पे यहाँ पे ऐनक लगाया गया है, यहाँ पे हाथ धोने का व्यवस्था, इधर टॉयलेट करने का। चलिए ये थर्ड फ्लोर है और थर्ड फ्लोर पे आ चुके हैं। थर्ड फ्लोर में भी आपको दिखेगा लैब दिखेगा। देखिए यहाँ पे जेंट्स स्टाफ टॉयलेट, उसके बाद बॉयज़ टॉयलेट। यहाँ पर देखिए लैब आपको दिखेगा इस पे भी, और यहाँ पर भी आपको कुछ नहीं दिखेगा लैब में। देखिए यहाँ पे सिर्फ डस्ट भरा हुआ है, अभी कुछ यहाँ पे व्यवस्था नहीं किया गया है। हमें लग रहा है जितना फास्ट काम हो रहा है यहाँ पे, जितना व्यवस्थित हो रहा है, जितना जल्दी जल्दी, उस वैसे में एक महीना में सारा कुछ व्यवस्था हो जाएगा। देखिए यहाँ पर क्लासरूम फिर से दिखा देते हैं आपको। ये क्लासरूम ये भी खाली है और टेबल लग चुका है। चलिए और भी ऊपर जाकर दिखाते हैं कि लैब के बाद और क्या क्या दिखता है, ऊपर में कुछ और है या नहीं। और टॉप का नज़ारा दिखाएंगे, टॉप से आपको नज़ारा दिखाएंगे कैसा दिखता है। फाइनली आपको नीचे का सारा क्लासरूम दिखाया। अब हम आ चुके हैं कॉलेज का टॉप फ्लोर पे, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे छत पे आ चुके हैं और यहाँ पे धूप दिख रहा है। और धूप देखने के बाद आप सभी को दिखाएंगे नीचे का नज़ारा। थोड़ा सा आप दिखाइए नीचे का नज़ारा यहाँ से कैसा दिखता है, काफ़ी देखने में अच्छा लग रहा है। यहाँ पर लुक काफ़ी शानदार है। तो देख सकते हैं कॉलेज के टॉप फ्लोर से हम नीचे आ चुके हैं और नीचे आने के बाद आप सभी को दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए बाहर का जो ग्राउंड में एक यहाँ पे आइसर भी लगा हुआ है, जो कि अगर बिजली चली जाती है तो किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं हो बिजली के कारण। और यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छा ये ग्राउंड बनाया गया है, इसमें आराम से बैठकर मज़े कर सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। तो हमने सारा चीज़ घुमाया यहाँ पर प्रशासनिक भवन का, और अब हम बाहर निकलते हैं और दिखाते हैं। यहाँ पे आपको बगल में सिक्योरिटी गार्ड का भी रूम दिखेगा और यहाँ से बाहर निकलते हैं। तो आपने देखा यहाँ पर कॉलेज का कैंपस दिखाया और प्रशासनिक भवन का पूरा व्यवस्था दिखाया, क्या क्या अभी कॉलेज के अंदर है। उसके बाद देखिए यहाँ पर प्रशासनिक भवन ये है और इधर गर्ल्स हॉस्टल है, दोनों के बीच में एक गैपिंग दिया हुआ है, देख सकते हैं। तो आपने प्रशासनिक भवन देखा और उसके बाद हम आ चुके हैं गर्ल्स हॉस्टल और बॉयज़ हॉस्टल का देख को देखने के लिए। अब यहाँ पर इधर गार्ड साहब बैठे हुए हैं, आइए अंदर चलते हैं, आप सभी को दिखाते हैं कि क्या क्या व्यवस्था भी किया गया है स्टूडेंट्स के लिए। आइए। तो <laughs> यहाँ पर देखिए कुछ फ्रेंड्स लोग घूम रहे हैं बॉयज़ हॉस्टल में।
यहाँ बॉयज हॉस्टल में कुछ लड़के स्पॉट किए गए हैं।
<laughs> तो क्या जी घूम लिए आप लोग?
बॉयज हॉस्टल में क्या कर रहे हैं भाई तुम सब? ये गर्ल्स हॉस्टल बॉयज हॉस्टल है।
क्या क्या मतलब क्या व्यवस्था है, गए हैं ऊपर में देखे क्या?
नहीं गए हैं, एकदम झकास व्यवस्था है,
नहीं गए हैं, झकास व्यवस्था।
रूम तो अच्छा था।
चलिए आप सभी को रूम दिखाते हैं कैसा व्यवस्था है।
एकदम झकास।
तो ये देखिए बॉयज़ हॉस्टल में हम घुस चुके हैं और ये सबसे नीचे वाला फ्लोर है। और देखिए ऊपर मैं आप सभी को दिखाता हूँ ऊपर का नज़ारा। देखिए कितना फ्लोर है, आपको दिख रहा होगा, गिन सकते हैं तो गिन सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं, चलिए एक रूम में जाकर देखते हैं कि कैसा दिखता है। देखिए यहाँ पर आपको डस्ट दिख रहा है, पूरा डस्ट दिखेगा। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं। हम्म देखिए रूम तो काफ़ी छोटा है। एक रूम में हमें ऐसा लग रहा है, ये अलमीरा देखने से लग रहा है कि इसमें तीन लोगों को एडजस्ट किया जाएगा। देखिए ये तीन लोगों के लिए इसलिए अनुमान हमें लग रहा है कि ये जो अलमीरा आप देख रहे हैं ये तीन अलमीरा है, तो जाहिर सी बात है कि इसमें तीन लोग आराम से एडजस्ट हो सकते हैं। और बताइएगा कमेंट करके कि ये रूम एनफ है या नहीं तीन लोगों के रहने के लिए, या फिर इसमें कितना तीन लोग एडजस्ट हो पाएंगे या नहीं, बताइएगा। तो चलिए एक और रूम दिखाते हैं आप सभी को कि कैसा है। देखिए ये इसके सामने जस्ट सामने वाला जो रूम है इसमें भी सेम है। इसमें इसमें जो अलमीरा का जो साइज़ है वो भी यहाँ पे छोटा कर दिया गया है और एक बहुत बड़ा अलमीरा है जो कि आप देख सकते हैं। और चलिए ऊपर लेकर चलते हैं टॉप फ्लोर पे और दिखाते हैं, क्योंकि रूम तो सारा ऐसा ही दिखेगा, सबसे ऊपर का नज़ारा दिखाते हैं कि क्या कुछ दिखता है। तो चलिए ऊपर में चलते हैं। तो गाइज़ हम नीचे से ऊपर आते आते काफ़ी ज़्यादा थक चुके हैं और ये शायद पाँच छः फ्लोर है जो कि लिफ्ट भी लगा हुआ है, पता नहीं लिफ्ट हमें दिखा नहीं कि किधर लगा हुआ, और हम सीढ़ी से ही चढ़ते चढ़ते आ गए हैं और फाइनली अब आ चुके हैं टॉप फ्लोर पे, सबसे ऊपर छत पे आ चुके हैं। अब चलिए छत से दिखाते हैं आप सभी को नज़ारा। ये छत खुल गया है और आइए तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइस छत का जो नज़ारा है बॉयज़ हॉस्टल का छत से कुछ इस प्रकार से आपको दृश्य दिखेगा। बॉयज़ हॉस्टल के छत पे हैं और देखिए नीचे आपको दिखाते हैं। देखिए आपको नीचे दिख रहा होगा, आइए नीचे आपको दिखाते हैं, देख सकते हैं। और और बैक कैमरा से आप सभी को यहाँ से नज़ारा दिखाते हैं, आप सभी को फ्रंट का कैसा दिखता है कॉलेज के सामने से, बॉयज़ हॉस्टल के सामने से। तो गाइज जैसे ही हम बॉयज़ हॉस्टल के छत पे आए तो एक चीज़ हमें और दिख गया जो कि आपको सामने से दिख रहा होगा, रेड जैसा है। और ये लाइटनिंग अरेस्टर है जो कि सारे कॉर्नर पर लगाया गया है गाइज, और इससे काफ़ी ज़्यादा सेफ्टी होगा कॉलेज का बिल्डिंग का। जब ऊपर से बिजली गिरे तो बिल्डिंग में किसी प्रकार का कोई इफेक्ट नहीं आए, इसलिए बनाया गया। और इधर का देखिए कुछ नज़ारा इस प्रकार से है ऊपर में। और ये देखिए ये जो रूम दिख रहा है आपको, ये अनुमान से हम ये कह सकते हैं कि ये लिफ्ट वाला रूम है, लिफ्ट के लिए है। और देखिए यहाँ पे चलिए दिखाते हैं आप सभी को, ये इधर से देखिएगा तो फ्लैट दिखेगा नीचे तक, ये लिफ्ट ही हो सकता है और कुछ नहीं।
देखिए यहाँ पे सामने से नज़ारा कुछ इस प्रकार से आपको दिखेगा। देखिए काफ़ी अच्छा हमें दिख देखने में लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो हमने सारा दिखाया, प्रशासनिक भवन दिखाया, बॉयज़ हॉस्टल दिखाया। देखिए यहाँ पे गर्ल्स हॉस्टल भी इधर है, लेकिन हम नहीं जा रहे हैं गर्ल्स हॉस्टल में। और यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि गर्ल्स हॉस्टल का यहाँ पे जो बिल्डिंग है वो देख सकते हैं। और कैंपस काफ़ी अच्छा हमें लगा। आप लोग को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और यदि आप यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं तो भी आप रिव्यू दीजिएगा कि आपको कैसा महसूस हो रहा है। जो लोग एडमिशन यहाँ पर लेना चाह रहे हैं उन लोगों को ये कैंपस कैसा लगा वो भी बताइएगा। और वीडियो को इतना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये वायरल हो जाए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.